हेलो ब्यूटिफुल पीपल, हाप आर यू, आप सब कैसे है, तो I ate only South Indian food for 24 hours challenge, मैंने घर से ही शुरुआत कदी, तो चोचो बात, केसरी बात, वड़ा, एन इडली सांबार मगा के मैंने सुबह का early morning breakfast सुरू कदिया, तो आए शुरू कते है आज का चेलेंज अफ्टर्नून लंच टाइम में में बाहर गई, मेरी तब्यत थोड़ी खराब थी, पर फिर भी मैंने लंच की पूरी थाली है, वो फिनिस की, जिसके अंद छे से साथ कटोरी, सबजी, दाल, रसम, एसेटरा, जो South Indian food था, वो था, राइस की एक बड़ी प्लेट थी, एंड पूरी जिसका मैंने उड़ाया मज़ा। लंच पूरा हो जाने के बाद मैं घर चली गई थी, और फिर इवनिंग टाइम स्नेक कनेक, स्नेक टाइम में मैं बाहर निकली, जिसके अंदर मसाले डोसे और कोफी पी, यहाँ पर खाना खाने के बाद कोफी पिना बहुती जरूरी माना जाता है, तो ऐसे मैंने एक डिफरेंट स्टाइल का मसाला डोसा जो स्पेशियल बनाते हैं, वहीं पर जाकर मैंने इवनिंग टाइम में स्नेक किया। स्नेक टाइम। जब मैंने साउथ फुट के बारे में ज्यादा पुछा तो वो लोग हंसने लगेते और कह रहे थी कि यह क्यों पूछ रही हो तो मुझे भी हसी आ गए थी। नेक्स्ट में जो चोटे-चोटे बनाना है क्यूट सा यह भी साउथ इंजियन का कुछ स्पेशियल माने जाने वाला बनाना यानि की फूड है तो मैं इसका भी टेस्ट कर लेती हूं। वैसे तो बहुत ज्यादा है पर मुझे जो अच्छा लगा वही मैंने खाया है। तो ऐसे मैंने लेट इवनिंग में यानि की साड़े छे साथ बजे मैंने यह स्मॉल बनाना खाया। यहां पर जो यह छोटे छोटे बनाने होते हैं वह थोड़े से कच्छे जैसे होते हैं। तो मैंने टेस्टी करने में वैसे तो मैं यहां रहती हूं तो खाती हूं। मगर इतना ज्यादा यह स्मॉल बनाना मुझे अच्छा नहीं लगता है पर आच तो मैंने बहुत ही ज्यादा ही छोटे बनाने का मज़ा उड़ाया। और नेक्स्ट में मैंने खाया है यही। तो इसे मुर्बूरे केते हैं हिंदी में और यह भी साउथ में बहुत ज्यादा लोग पसंद काते हैं तो इसको साउथ की लेंग्वेज में केते हैं क्या कहते है कडले पूरी हां तो यह कडले पूरी है वह में का रही हो भी तो इस तरह के से मैंने पूरे दिन साउथ का फूट का मज़ावडाया और नाइट में मैंने खाया यह कर्ड राइस जिसके ऊपर पूमो ग्रेनेट के वह सिच डाल रखते हैं और स्मोल पापड जिसका स्पेशल साउथ टच होता है तो ऐसे मैंने डीनर भी कंप्लीट किया मैंने कंप्लीट कर ली है तो यहां पर मेरी चलेंज है वो पुरी हो रही है मेरे गले में कुछ हो गया है और जुकाम जैसा लगता है कभी मैं पंखा चालू करके बैठती हूँ तो कभी स्वेटर फेंदी हूँ बाइदोब मैंने यह चलेंज बड़ी इंट्रेस्टिंग बड़ी मजह से पूरी की है अपको इंट्रेस्टिंग लगी क्या हाँ हाँ लगी है तो कमेंट जरू करना थेंक्स पूर वाचिंग स्टे ब्लेस्ट बीटिफुल पीपार